Hello dosto तो मैं हूं आपका दोस्त प्रकाशित राठौड़ और आज के इस वीडियो में बात करेंगे Pokemon Detective Pikachu फिल्म के सीक्वल के बारे में। फिलहाल तो आप इसे एक रूमर समझ के ही चलिए, क्या करें। वेल दोस्तों, Pokemon the detective Pikachu के बारे में आप लोगों को मैं बता दूं कि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी अच्छी थी और फिल्म का डायरेक्शन भी काफ़ी अच्छा था। इस फिल्म को डायरेक्ट किया था रॉबी लेटरमैन ने, जो काफ़ी अच्छी तरीके से उन्होंने इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। नो डाउट फिल्म में काफ़ी अच्छा खासा पंचिंग वाले जोक्स भी थे, फिल्म में काफ़ी अच्छी खासी एक्शन भी डाली गई थी। पर्सनली मेरी ओपिनियन तो मैं कहूँगा कि मुझे एंड वाली जो पिकाचू और मियाओ Pokemon की जो एक्शन वाली जो सीन थे वो काफ़ी ज़बरदस्त थी, मुझे पर्सनली पसंद आई थी। लेकिन अब जो अपडेट निकल कर आई है, अपडेट नहीं एक रूमर के तौर पर चलिए, ये जो रूमर निकल के आई है वो है पोकेमोन डिटेक्टिव 2 फिल्म के सीक्वल के बारे में और साथ ही साथ इस फिल्म के डायरेक्टर के बारे में। पहले इस फिल्म को यानी फर्स्ट पार्ट को आप लोगों को मालूम होगा कि रॉबी लेटरमैन ने डायरेक्ट किया था और काफ़ी ज़बरदस्त था। लेकिन अब फिलहाल तो जो अपडेट निकल के है वो डायरेक्टर रियान जॉनसन के बारे में है। जी हाँ, अगर आप रियान जॉनसन को नहीं जानते तो मैं आप लोगों को बता दूं कि उन्होंने Star Wars the Last Jedi film को भी डायरेक्ट किया था, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त थी और वो फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर थी। लेकिन लेकिन फिलहाल तो उनकी तरफ से कोई कंफर्मेशन नहीं की गई है कि क्या वो Pokemon Detective Pikachu को डायरेक्ट करेंगे या नहीं। फिलहाल तो रूमर चल रही है, तो मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा मौका होगा Pokemon के यूनिवर्स को लेकर आगे बढ़ाने के लिए, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि Pokemon का यूनिवर्स काफ़ी ज़्यादा है। अब देखते हैं कि आगे Pokemon फिल्म से रिलेटेड और क्या न्यूज़ निकल के आती है। अगर बात करूं जाते जाते आप लोगों से फिल्म के बजट और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में तो सुन लीजिए। वेल दोस्तों, Pokemon Detective Pikachu film 150 million dollar के आसपास बनाई गई थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर 400 मिलियन डॉलर से भी ज़्यादा बिजनेस कर गई थी। तो एक तरीके से ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सुपर हिट की कैटेगरी में तो शामिल होती है। वेल दोस्तों, ये फिल्म उससे भी ज़्यादा बिजनेस कर सकती थी, लेकिन पता नहीं क्यों अच्छी फिल्म को लोग क्यों नहीं देखते। वेल तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिएगा एंड then उसी के साथ साथ और भी अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और भी अच्छा लगे तो बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले। तो मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।